हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? बच्चों, आज हम एक नई जर्नी की शुरुआत कर रहे हैं और ये जो जर्नी है इसका जो एम है, इसका जो गंतव्य है, डेस्टिनेशन है, वो आपके जो क्लास 10th है इसमें 40 आउट ऑफ 40 स्कोर कराना, आपके 40 आउट ऑफ 40 स्कोर कराना। और इस जर्नी का जो सबसे पहला स्टेशन है वो है क्लास 10th mathematics. बच्चों, हमारे जितने भी लेक्चर यहाँ पर अपलोड होंगे उसके अंदर आपको एनसीईआरटी पूरी कवर कराई जाएगी, ठीक है। आपको पूरी की पूरी एनसीईआरटी कवर कराई जाएगी, सारे कंसेप्ट आपको यहाँ पर क्लियर कराए जाएंगे। उसके बाद आपको जितनी भी पॉसिबल शॉर्ट ट्रिक्स हैं वो भी बताई जाएगी, उसको अप्लाई करना सिखाया जाएगा। और उसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इस चैनल पर आती रहेगी, जो इस चैनल पर आती रहेगी। आपको हर एक चैप्टर के नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिलते रहेंगे। तो बच्चों, स्टार्ट करते हैं हमारा पहला टॉपिक जो कि है trigonometry. अब आप कहेंगे कि हमने चैप्टर नंबर 8 trigonometry से क्यों स्टार्ट करा? क्योंकि 80 टू 90% बच्चों को सबसे बड़ी दिक्कत जाती है trigonometry और ट्रायंगल्स के अंदर, ठीक है, सही बात है ये, ठीक है। तो हम trigonometry को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले समझते हैं कि भाई ये trigonometry का मतलब क्या है, ठीक। तो trigonometry हम लिखते हैं सबसे पहले। बच्चों, ये तीन वर्ड से मिलकर बना हुआ है, जिसके अंदर जो पहला वर्ड है वो है ट्राई, इसका मतलब होता है थ्री, गॉन का मतलब होता है साइड्स, क्या होता है साइड्स, और मैट्री का मतलब होता है मेजर, क्या मतलब होता है मेजर, ठीक है। तो trigonometry का मतलब ऐसा समझ सकते हैं कि ऐसा फिगर जिसके अंदर तीन साइड्स हो और उसके हम मेजरमेंट्स करेंगे। क्या करेंगे? मेजरमेंट। अच्छा बच्चों, जब भी तीन साइड्स की बात आती है तो हमारे दिमाग में सबसे पहला जो फिगर आता है वो आता है ट्रायंगल। क्या आता है? ट्रायंगल। और trigonometry सिर्फ और सिर्फ डील करती है किसमें? Right angle triangle. किसमें डील करती है? राइट एंगल्ड ट्रायंगल, ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल। मान लीजिए ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसका एक एंगल 90 डिग्री होगा। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। मान लीजिए ये ABC एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक। अच्छा, अब बच्चों, जब भी ट्रायंगल में एंगल्स की बात कोई करता है, किसकी बात करता है? एंगल्स की बात करता है, तो हमारे दिमाग में सबसे पहली चीज आती है कि किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का जो सम होता है वो होता है 180 डिग्री।
कोई दिक्कत है इसके अंदर? इसको हम कहते हैं angle sum property of a triangle. क्या कहते हैं? Angle sum property of a triangle, जिसके अंदर तीनों एंगल का जो सम है वो होता है 180 डिग्री। अच्छा, अगर कोई साइड की बात करता है, किसकी बात करता है? साइड की बात करता है, तो हमारे दिमाग में आता है पाइथागोरस थ्योरम। क्या आता है? पाइथागोरस थ्योरम, जो कहता है कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस में बेस का स्क्वायर। क्या ये आप सभी लोग जानते हैं कि क्या लिखा हुआ है? ठीक, अब हाइपोटेनियस किसको कहते हैं? जो हमारा राइट एंगल्ड ट्रायंगल होता है उसमें जो 90 डिग्री एंगल के सामने वाली साइड होती है, ठीक है, 90 डिग्री एंगल के सामने वाली साइड होती है, उसको हम कहते हैं हाइपोटेनियस। ठीक, ये हो गया हमारा परपेंडिकुलर और ये हो गया हमारा बेस। अच्छा ठीक है, हम समझेंगे कि कब किस चीज़ को परपेंडिकुलर बनाया जाता है और कब किस चीज़ को बेस बनाया जाता है, लेकिन उसके पहले हम एक छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देने की कोशिश करते हैं कि बच्चों जो हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी है ये लगती है जब एंगल्स की बात करते हैं। ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम है ये लगता है जब हम साइड्स की बात करते हैं, लेकिन अगर किसी ने साइड्स की और एंगल्स की साथ में बात कर दी तब हमारे पास कोई भी कॉन्सेप्ट अवेलेबल नहीं है। ठीक, तो इसके लिए इस कंडीशन को देखते हुए trigonometry ने कहा कि भाई इस चीज़ का सॉल्यूशन मैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के नाम से प्रोवाइड कर दूंगी। ठीक है, तो ट्रिग्नोमेट्रिक ratios हमको क्या प्रोवाइड कराता है कि साइड्स और एंगल्स के बीच का रिलेशन। क्या प्रोवाइड कराता है? साइड्स और एंगल्स के बीच का रिलेशन। ठीक है, अब बच्चों हम कुछ छोटी छोटी बातें कर लेते हैं पहले कि मान लो ये एक ट्रायंगल है, क्या है? एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल है। ठीक, ये ए, ये बी और ये सी। ठीक है, दिख रहा है सबको? कोई दिक्कत, कोई डाउट? अच्छा, अब जो 90 डिग्री के सामने वाली साइड होगी, ये वाली साइड, अपोजिट साइड, इसको हम कहते हैं हाइपोटेनियस। क्या कहते हैं? हाइपोटेनियस। ठीक है, कोई परेशानी हो तो बताइए, कोई दिक्कत, कोई डाउट, समझ में आ रहा है? अच्छा, अब हम मान लो ए पर बैठे हैं, कहाँ पर बैठे हैं? ए पर अगर बैठे हैं तो ये हमारा एंगल होगा, ये हमारा एंगल मान लो थीटा मान लेते हैं, ए मान लो कुछ भी, कहाँ बैठे हैं? ए पर बैठे हैं। अच्छा, अब बच्चों जहां पर भी हम बैठते हैं तो किसकी मदद से बैठते हैं? हमारे बेस की मदद से बैठते हैं। किसकी मदद से बैठते हैं? बेस की मदद से बैठते हैं। तो हम ए पर अगर बैठे हैं तो हम इस साइड पर बैठे होंगे और इस साइड का नाम हम रख देंगे बेस। क्या नाम रख देंगे? बेस। ठीक है, समझ आ रहा है? कोई दिक्कत है क्या? अच्छा, अब ए पर बैठकर हम हमेशा एक ही गाना गाएंगे कि भाई मेरे सामने वाली साइड में एक परपेंडिकुलर रहता है। क्या नाम है इसका? परपेंडिकुलर। इसका नाम क्या है? बेस। हमको गाना कौन सा गाना है? मेरे सामने वाली साइड में एक परपेंडिकुलर रहता है। कौन रहता है? परपेंडिकुलर। ठीक है, तो हमारे इस ट्रायंगल के अंदर ये वाली साइड हमारी कौन सी होगी? जो BC हो गई ये हो गई हमारी परपेंडिकुलर। ठीक, जो हमारी AB हो गई ये हमारी हो गई बेस, और हमारी जो AC वाली साइड हो गई ये हो गई हमारी हाइपोटेनियस। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी बेटा, कोई डाउट है क्या? मान लेते हैं कि हम बैठे हुए हैं C पर, जो हमारा ट्रायंगल था अभी इस तरह का कुछ ट्रायंगल था, ठीक है, इस तरह का कुछ ट्रायंगल था, इसके अंदर A B और C लिखा था। अब मैं अगर C पर बैठ गया, मैं किस पे बैठ गया? C पर बैठ गया, तो देखेंगे, ठीक, C पर बैठकर ये एंगल थीटा हुआ, ठीक, इस पर बैठा हूं तो किस साइड पर बैठा हूं मैं? BC side पर बैठा हूं, तो अब मेरा ये हो जाएगा बेस। क्या हो जाएगा? बेस। मेरा बेस किस पर आएगा? BC side पर आएगा, तो ये मेरा हो जाएगा बेस, और इसके जो सामने वाली साइड होगी इसको हम कह देंगे परपेंडिकुलर, और ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, इसके अपोजिट साइड को हम कह देंगे हाइपोटेनियस। क्या कह देंगे? हाइपोटेनियस। चलो आसान है, कोई दिक्कत है? ठीक है, कोई दिक्कत? अच्छा, अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक ratios की ओर बढ़ते हैं। तो बच्चों trigonometry ने हमको 6 रेशियो दिए हैं। कितने रेशियो दिए हैं? 6 रेशियो दिए हैं। हम सबसे पहले उसको लिखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या है हमारे? ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक ratios. ठीक, इसके अंदर 6 रेशियोज हैं। पहला है हमारा साइन ऑफ थीटा, ठीक है, दूसरा है हमारा कॉस ऑफ थीटा, तीसरा है हमारा टेन ऑफ थीटा, चौथा है हमारा कॉट ऑफ थीटा, ठीक है, इसके बाद हमारा आएगा सेक ऑफ थीटा, और फिर आएगा हमारा कॉसेक ऑफ थीटा। ठीक है, ऐसे 6 ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हैं। अच्छा बच्चों, ये जो मैंने साइन थीटा लिखा है ना, इसका बिल्कुल भी मतलब ये नहीं निकालना है कि ये लिखा है साइन, ये क्या लिखा है? साइन इंटू थीटा। ऐसा बिल्कुल नहीं होता, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। इस चीज़ को बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना, ठीक है। इस पे पक्का एक न एक MCQ आपकी एग्जाम में आने वाला होगा। अच्छा, अब इन रेशियोज को याद करने के लिए हमको सबसे पहले ज़रूरत होगी एक ट्रायंगल की, एक ट्रायंगल की। तो हम फिर से एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लेंगे, एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल बना लेंगे। इसके अंदर हमने नाम दे दिया इसको B, इसको नाम दे दिया ए और इसको नाम दे दिया हमने सी। अब हम बैठ गए मान लो एंगल ए पर, तो ये हो गया हमारा थीटा, ठीक। ए अगर हमारा हो गया है थीटा तो इसके लिए हमारा जो परपेंडिकुलर होगा वो होगा ये, और इसके लिए हमारा जो बेस होगा इसके साइड वाली साइड, या कह दो कि ए किस पर बैठेगा, ए बी पर बैठेगा, तो ये हो गया हमारा बेस और ये हो गया हमारा हाइपोटेनियस। कोई दिक्कत है क्या? नहीं। अब सबसे पहले हम ट्रिक की बात कर लेते हैं कि इन रेशियोज को लिखने के लिए, याद करने के लिए हमें किस ट्रिक की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो हमें ट्रिक की ज़रूरत पड़ेगी पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। क्या लिखा मैंने? पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। अच्छा देखो इसके अंदर हम देखेंगे। अच्छा भाई बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार। देख क्या है लिखा है, ये हमको देगा साइन ऑफ थीटा, ठीक है, ये हमको देगा कॉस ऑफ थीटा, ये हमको देगा टेन ऑफ थीटा, ये हमको देगा कॉट ऑफ थीटा, ये हमको देगा सेक ऑफ थीटा और ये हमको देगा कॉसेक ऑफ थीटा। कोई दिक्कत? अच्छा देखो साइन कहाँ लिखा है? ऊपर। साइन कहाँ लिखा है? ऊपर। तो ऊपर जो चीज़ लिखी है उसके अंदर क्या करना है, ऊपर वाले को नीचे वाले से डिवाइड करना है। क्या करना है? ऊपर वाले को नीचे वाले से डिवाइड करना है, ठीक है। मतलब साइन के अंदर हम क्या करेंगे, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस। क्या करेंगे? Perpendicular by hypotenuse. क्या करेंगे भाई? Perpendicular by hypotenuse. और अगर हम फिगर में देखें तो हमारा जो परपेंडिकुलर है, जो हमारा परपेंडिकुलर है वो है हमारा BC, ठीक है। जो हमारा बेस है वो है हमारा बेस क्या है, AB, और जो हमारा हाइपोटेनियस है, जो हमारा हाइपोटेनियस है वो है हमारा AC। कोई दिक्कत है क्या इसमें? नहीं, ठीक। परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, ठीक है। अच्छा परपेंडिकुलर कितना है? BC, bye hypotenuse कितना है? AC। ये हमने लिख लिया साइन थीटा। अच्छा कॉस थीटा के लिए हम देखेंगे कॉस भी ऊपर है, इसके अंदर क्या करेंगे? बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेनियस। क्या करेंगे? Base divided by hypotenuse. Base की वैल्यू वहां से सिंपल लिख लेंगे AB, और हाइपोटेनियस की वैल्यू है हमारी AC। कोई दिक्कत बेटा? कोई परेशानी? बहुत ज़्यादा आसान चीज़ है, ठीक है। अच्छा टेन थीटा के ऊपर नज़र डालेंगे तो टेन थीटा क्या है? Perpendicular by base. देखो क्या लिखेंगे हम, परपेंडिकुलर बाय बेस, और परपेंडिकुलर है हमारा BC, परपेंडिकुलर है हमारा BC और बेस है हमारा AB, base है हमारा AB। अच्छा, अब हम आएंगे कॉट थीटा। कॉट थीटा मतलब नीचे वाली चीज़ की बात कर रहे हैं। अगर नीचे वाले एंगल्स की बात करते हैं तो हमको क्या करना है, नीचे वाले एंगल्स को ऊपर वाले एंगल से डिवाइड करना है। क्या करना है, नीचे वाले एंगल को ऊपर वाले एंगल से डिवाइड करना है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, बेस बाय परपेंडिकुलर। तो कॉट थीटा की वैल्यू हो जाएगी बेस बाय परपेंडिकुलर, और बेस है हमारा AB और परपेंडिकुलर है हमारा BC। देखो बेस क्या है AB और परपेंडिकुलर है BC। अच्छा, बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार। ठीक है, कुछ समझ में आ रहा है बेटा, कुछ समझ में आ रहा है? अच्छा चल देख आगे की चीज़ क्या बता रहा हूँ मैं, देखो ध्यान से देख। सेक थीटा, सेक थीटा क्या कह रहा है, सेक थीटा क्या कह रहा है, नीचे वाले को ऊपर वाले से डिवाइड, मतलब हाइपोटेनियस को किसको डिवाइड करना है, हाइपोटेनियस को किससे डिवाइड करना है, बेस से डिवाइड करना है। तो हाइपोटेनियस है हमारा AC और बेस है हमारा AB। ठीक, ऐसे ही हमको लिखना है कॉसेक थीटा, तो ये हो जाएगा hypotenuse by perpendicular equal to AC by BC। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत है क्या इसमें? आसान है, ठीक, बहुत ज़्यादा आसान है, कोई दिक्कत? अच्छा देख बच्चों, एक एग्जाम्पल डाल लो, एक एग्जाम्पल डाल लो, ठीक है। उसके अंदर एग्जाम्पल में हमको उसने बोला है कि भाई जो हमारा tan theta है, जो हमारा tan theta है, इसकी वैल्यू दी है उसने 4/3, 4/3, और हमको बताना है अदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। क्या बताना है? Other trigonometric ratio. अच्छा देख, बहुत सारी मेथड होती है इसको सॉल्व करने की, हम सबसे आसान सी मेथड पर जाने की कोशिश करते हैं। क्या करेंगे, सबसे पहले एक ट्रायंगल बनाओ। क्या बनाओ? एक ट्रायंगल बनाओ, ठीक। अच्छा, अब ये हमारा थीटा है, ठीक, हमने कुछ भी नाम दे दो, P Q और R, ऐसा नाम दे दिया, ठीक। अब हमारा, हमने क्या बोला, tan theta बोला है, तो सबसे पहले जब कुछ नहीं दिखे तो क्या करना है हमको, पहले लिख दो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये लिख दिया। अच्छा बहुत बढ़िया। ये होता है हमारा साइन, ये होता है हमारा कॉस, ये होता है हमारा टेन, ये होता है हमारा कॉट, ये होता है सेक और ये होता है कॉसेक। अच्छा बहुत बढ़िया, ठीक। अब टेन में क्या है, परपेंडिकुलर बाय बेस, तो डायरेक्ट लिख दो, इसके आगे डायरेक्ट लिख देंगे परपेंडिकुलर बाय बेस, लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्या है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये हमारा क्या है, परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक। अब ये थीटा, तो परपेंडिकुलर हमारे ये सामने वाली साइड, ठीक, तो ये इसकी जगह लिख दो, क्या लिख देंगे हम, ये हमारा परपेंडिकुलर और ये है हमारा बेस। परपेंडिकुलर मेरा डायरेक्ट लिख दो वैल्यू 4, बेस की वैल्यू डायरेक्ट लिख दो 3। अच्छा अब इसके बाद हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो हम क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, पाइथागोरस लगा दो। जब कुछ समझ में ना आए तो किस पर जाना है, पाइथागोरस पर, ठीक। अच्छा, पाइथागोरस क्या बोलता है कि भैया हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस में बेस का स्क्वायर। कोई दिक्कत है क्या? अरे भाई कोई दिक्कत, कोई परेशानी? एकदम आसान, एकदम सिंपल स्टेप्स है, ठीक है। अच्छा, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर मेरे पास कितना है, 4, तो मैंने लिखा यहाँ पर 4 का स्क्वायर प्लस में बेस है मेरे पास 3, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया 3 का स्क्वायर। अच्छा, सिंपल कैलकुलेशन है, 4 का स्क्वायर होता है हमारा 16 और 3 का स्क्वायर होता है हमारा 9, तो ये हो गया हमारा 25 और h square की वैल्यू आ गई 25 और h आ गया हमारे पास 5। वैसे प्लस और माइनस 5, लेकिन यहाँ पर लेंथ की बात है तो लेंथ होती है हमेशा पॉजिटिव, तो हाइपोटेनियस हमारे पास आ गया 5। अच्छा, परपेंडिकुलर है, बेस है हाइपोटेनियस, तो भाई कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कोई मेरे से पूछ ले, कोई परेशानी है क्या? आसानी से मैं बता सकता हूं। चलो देखते हैं, कोशिश करते हैं, साइन की वैल्यू बताने की कोशिश करते हैं। किसकी? साइन ऑफ ए की, साइन ऑफ थीटा की वैल्यू बताने की कोशिश करते हैं। साइन थीटा क्या है? परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, तो मैंने लिखा भाई परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, और परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या देके रखी है? परपेंडिकुलर की वैल्यू देके रखी है 4। क्या देके रखी है? 4। और हाइपोटेनियस हमने निकाल लिया, कितना आया? 5, तो ये हमारा आ गया 4/5। ऐसे ही हम निकाल लेंगे कॉस थीटा। किसका निकाल लेंगे? Cos theta. Cos theta होता है हमारा पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले से बेस बाय हाइपोटेनियस, और बेस है हमारा 3 और हाइपोटेनियस है हमारा 5। कोई दिक्कत है क्या? आसान है। 10 तो दिया है। अब हम चलते हैं कॉट की ओर। Cot of theta equals to क्या कह रहा है? बेस बाय परपेंडिकुलर। क्या कह रहा है? बेस बाय परपेंडिकुलर, और बेस है हमारा 3, बेस कितना है हमारा देख 3, परपेंडिकुलर कितना है 4, 3/4। कोई दिक्कत? ऐसे ही हम लिख देंगे sec of theta. Sec theta हमारा क्या होता है? हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस बाय बेस, और हाइपोटेनियस है हमारी 5 और बेस है हमारा 3। कोई दिक्कत? इसी तरह हम कॉसेक को भी लिख देंगे। क्या होता है? हाइपोटेनियस बाय परपेंडिकुलर, हाइपोटेनियस है 5 और परपेंडिकुलर है हमारा 4। कोई दिक्कत इसके अंदर? कोई आपत्ति इसके अंदर? सिंपल सा लॉजिक, जब कुछ समझ में ना आए तो हमको क्या करना है? पाइथागोरस थ्योरम को अप्लाई करना है। क्वेश्चन हमको ऐसी कहीं ना कहीं सिचुएशन में जरूर डाल देगा कि वहां से हमको पाइथागोरस थ्योरम लगानी पड़ेगी। जैसे ही पाइथागोरस थ्योरम हम लगाएंगे, हमारे क्वेश्चन में कैसे कैसे आंसर आएगा सारी चीजें दिखने लग जाएगी।
कोई दिक्कत? अच्छा बच्चों, ये वाला जो क्वेश्चन है इसकी मदद से हम जो हमारी एक्सरसाइज 8.1 है, कौन सी है, 8.1 है, इसका question number 1, question number 2, question number 3, question number 4, question number 5, question number 7, question number 8 और क्वेश्चन नंबर 9 को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको एक ट्रिपलेट बताता हूँ, ठीक है, एक ट्रिपलेट बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। ट्रिपलेट क्या होता है कि जैसे अभी हमने ये स्क्वायर करा, ठीक है, अभी हमने क्या करा, स्क्वायर करा, तो किसका किसका स्क्वायर दिया हुआ है, 3, क्या दिया था हमको, 3 का स्क्वायर हमने करा, 3, 4 और 5, ठीक है। क्या किया था मेरा, ये मैंने ट्रायंगल बना दिया सिंपल सा, ठीक है। ये 3 दिया है, ये 4 दिया है, तो मैंने इसको पाइथागोरस से निकाला तो ये मेरा आ गया था 5, ठीक है, ये आ गया। जो सबसे बड़ी साइड होगी वो क्या होगी, हाइपोटेनियस। क्या होगी, हाइपोटेनियस। कोई परेशानी? अच्छा, इसी तरह का एक और ट्रिपलेट है, उसको हम कहते हैं 5, 12, 13। क्या कहते हैं, 5, 12, 13। जो सबसे बड़ी साइड है वो हमेशा होगी हाइपोटेनियस, बाकी सब दोनों छोटी चेंज हो जाती है। अच्छा, एक और ट्रिपलेट है हमारे पास जिसको हम कहते हैं 20, 21, 29। जो हमारा अगला ट्रिपलेट आ रहा है, जो हमारा अगला ट्रिपलेट आता है वो कहता है 7, 24, 25। देखो बेटा, चार ट्रिपलेट मैंने आपको बताए हैं। इन चार ट्रिपलेट की अगर आप मदद लेते हैं, अगर आपको ये याद रहते हैं, तो आपको पाइथागोरस थ्योरम में जो आपकी एग्जाम में क्वेश्चन आने वाले होंगे उसमें ज़्यादा स्क्वायरिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये ट्रिपलेट ही मैक्सिमम टाइम पर पूछे जाते हैं। कोई दिक्कत है क्या? ठीक है, कोई परेशानी? बेटा कोई डाउट हो तो आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं। एक क्वेश्चन उठाते हैं जो कह रहा है कि भाई एक एग्जाम्पल डाल लेंगे, ठीक है, क्या डाल लेंगे, एग्जाम्पल डाल लेंगे। एग्जाम्पल में क्या कह रहा है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी और सी, ठीक है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है। इसके अंदर वो कह रहा है कि भाई जो tan A है हमारा, क्या है, tan A है, वो है हमारा 1, ठीक है, वो है हमारा 1। तो हमको वैल्यू निकालनी है किसकी, sine A cos A equals to 1। क्या निकालना है, साइन ए, सॉरी क्या निकालना है, 2 sine A cos A equal to 1, ये निकालना है। ये हमारे पास क्या है, गिवन। क्या है हमारे पास, गिवन, ठीक है, ये हमारे पास गिवन है और ये हमको शो करना है कि 2 sine A cos A equals to 1। अच्छा चलो ठीक है, प्रोसेस करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले क्या लिख लेंगे, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। क्या लिख लेंगे, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। कोई दिक्कत? अच्छा, ये है हमारा साइन ऑफ थीटा, ये आएगा कॉस, ये आएगा टेन, ये आएगा कॉट, ये आएगा सेक और ये आ जाएगा कॉसेक। कोई दिक्कत बेटा, कोई दिक्कत, कोई डाउट? अच्छा बहुत बढ़िया, टेन है, ठीक है। क्या दिया उसने, tan of A equals to 1। Tan हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस। क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक। इसकी वैल्यू उसने अगर 1 दी है, क्या लिखेंगे इसको, 1 बाय 1 लिख सकते हैं, ठीक है, 1 बाय 1 लिख सकते हैं, मतलब परपेंडिकुलर को भी 1 लिख दो और बेस को भी 1 लिख लो, इसको भी 1 लिख दो, इसको भी 1 लिख लो। अब हमको क्या निकालना है, हाइपोटेनियस। क्या निकालना है, हाइपोटेनियस, ठीक है। फिर से लगा देंगे हम पाइथागोरस, क्या हो जाएगा, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस में बेस का स्क्वायर। अरे कोई दिक्कत, आसान है, सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत। अच्छा, परपेंडिकुलर भी मेरा 1 है, मतलब ये आ जाएगा 1 का स्क्वायर प्लस में 1 का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा मेरा 2, तो h square की वैल्यू आ गई 2, तो h की वैल्यू आ जाएगी मेरी रूट ऑफ 2, तो h की वैल्यू मेरी आ गई रूट ऑफ 2। अब उसने मेरे को बोला है 2 sin A into cos A, क्या बोला है, 2 times sine A into cos of A equals to 1 proof करना है, तो 2 into sine A, sine A क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर क्या है मेरा, इस एंगल के लिए परपेंडिकुलर क्या है, ये है मेरा परपेंडिकुलर, BC है मेरा परपेंडिकुलर, तो मैंने लिख लिया BC by AC, BC by AC into cos A क्या है मेरा, AB by AC, यही है, ठीक है। तो मैंने लिखा 2.1 by root 2 into 1 by root 2, 1 by root 2 into 1 by root 2 equals to 2 into 1 by 2, 2 से 2 कटा, बचा 1, LHS equals to RHS। हमारा क्वेश्चन यहाँ पर हो गया सॉल्व। क्या हो गया, सॉल्व हो गया क्वेश्चन। कोई परेशानी, कोई दिक्कत है क्या? अच्छा, अब बच्चों जो हमने sine cos tan cot sec पढ़ा है ना, इसके अंदर हम एक छोटी छोटी बातें देख लेते हैं ताकि हमारा जो क्वेश्चन नंबर 11 है, कौन सा है क्वेश्चन नंबर जो हमारा 11 है वो हमसे सॉल्व हो जाना चाहिए, ठीक है। क्या कहता है, हमने अभी पढ़ा sine cos tan cot sec और कॉसेक। तो जो हमारा साइन है, इसका जो पूरा प्रोनाउंसिएशन या पूरी स्पेलिंग है वो होती है SINE, sine, SINE। इसके आगे हम को लगा देंगे, क्या लगा देंगे, को लगा देंगे, तो हमारा हो जाएगा कॉस। ये कॉस है, इसके अंदर क्या, कोसाइन, ऐसा पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, साइन के आगे को, साइन के आगे को, ऐसे सभी एंगल है। देखो जैसे अब मैं पढ़ता हूँ टेन की बात करता हूँ, किसकी बात करता हूँ, टेन की बात करता हूँ, ठीक है। तो टेन के आगे को लगा दूंगा, क्या लगा दूंगा? को, तो ये हो जाएगा कॉट। क्या हो जाएगा? कॉट। को टेंजेंट, क्या बोलते हैं? टेंजेंट, ठीक है। टेन का फुल फॉर्म क्या है? टेंजेंट। क्या फुल फॉर्म है? टेंजेंट। ये हो गया टेंजेंट और ये हो गया को टेंजेंट, ठीक है। ये हो गया टेन थीटा और ये हो गया कॉट थीटा। ये सिर्फ इतना है, ये इतना है, ये इतना पढ़ते हैं हम, ये इतना पढ़ते हैं। सेम सेक के साथ भी, किसके साथ है? सेक के साथ। इसके आगे हम क्या लगा देंगे? कोसेक, ऐसे ही पढ़ते हैं कोसेक। सेक का फुल फॉर्म क्या होता है? Secant, SECANT, secant. और कोसिकेंट, SECANT। कोई दिक्कत? ठीक है, ठीक, आसान है, ठीक। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कहीं ना कहीं एमसीक्यू में आपसे वो ये चीज को पूछेगा कि भाई कोसिकेंट और कोटेंजेंट में क्या अंतर है। पूछेगा, पूछेगा, मत टेंशन लो। कॉस और कॉसेक में बच्चे हमेशा कॉस का जो फुल फॉर्म है वो कोसिकेंट लगाकर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 अगर आप आपकी एनसीईआरटी 8.1 का खोल कर देखेंगे तो आपको ये चीज़ वहाँ पर दिख जाएगी। कोई दिक्कत है? ठीक। एक और चीज़ मैंने आपको बता दी है कि साइन ऑफ थीटा, ये इसको हम क्या बोलते हैं? साइन ऑफ थीटा। इसका मतलब बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि हमने साइन को थीटा से मल्टीप्लाई करा है। ये पूरी की पूरी क्वांटिटी एक है, ये पूरा का पूरा रेशियो एक है सिर्फ। कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो तो आप मुझे बोल सकते हैं बेटा, कोई दिक्कत है? अब हम एक और सिंपल से क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपकी एनसीईआरटी का ही है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और शायद तक आपके बोर्ड में आ सकता है, शायद तक आपके बोर्ड में आ सकता है एमसीक्यू बनकर। क्या बनकर? एमसीक्यू बनकर। आपकी स्क्रीन के ऊपर ये क्वेश्चन ये रहा, ठीक है, आपकी स्क्रीन के ऊपर ये क्वेश्चन ये रहा। चलो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं कि जो जो गिवन है उसको डायग्राम के अंदर बना लेते हैं। क्या करते हैं? डायग्राम के अंदर बना लेते हैं। डायग्राम है हमारा O, ये है हमारा P, ये है हमारा Q। Okay, ये दिया है हमको OP दिया है 7 सेंटीमीटर और उसने एक और अच्छी इंफॉर्मेशन दी है कि OQ minus PQ equals to 1। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ उन्होंने दे के रखी है। अच्छा, अब ये OQ को मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से देखो OQ equals to PQ को उधर ले जाऊंगा तो 1 प्लस PQ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 1 प्लस PQ। अच्छा, बहुत बड़ी चीज़ आ गई है ना। अब इस क्वेश्चन को देखने के बाद मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो जब कुछ समझ में नहीं आए trigonometry में तो हमको जाना है कहाँ? पाइथागोरस थ्योरम की तरफ। तो पाइथागोरस थ्योरम इस ट्रायंगल में लगा दो, क्या बोलेगा, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस में बेस का square. Okay, hypotenuse is OQ का स्क्वायर, OQ का square equals to perpendicular is PQ का स्क्वायर, क्या बोल देंगे हम, PQ का स्क्वायर प्लस में OP का स्क्वायर प्लस में OP का स्क्वायर। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अच्छा, इतना हमने लिख लिया है और शायद तक हमको इतनी बातें आती होगी। क्या लिखा है, OQ का स्क्वायर इक्वल्स टू PQ का स्क्वायर प्लस में OP का स्क्वायर। ठीक है, OP की वैल्यू हमको दी के रखी है 7, तो हमने लिखा है PQ का स्क्वायर प्लस में 7 का स्क्वायर। तो ठीक है, अब OQ की बारी आई तो OQ हमारा क्या है, OQ equal to 1 plus PQ, तो OQ की जगह मैं रख देता हूँ 1 प्लस PQ, ऐसा लिख दिया 1 प्लस PQ, और इसका स्क्वायर लगा है तो स्क्वायर भी लगा देंगे। ठीक है, तो इसको हम किससे ओपन करेंगे, a plus B का whole square equals to a square plus b square plus 2ab, इससे ओपन होगा ये, कोई दिक्कत? अच्छा, कैसे लिखेंगे, 1 का स्क्वायर प्लस में PQ का स्क्वायर प्लस में 2 इंटू 1 इंटू PQ, कोई दिक्कत? अच्छा, इक्वल्स टू में क्या है, PQ का स्क्वायर, PQ का स्क्वायर प्लस में 49। अरे भाई PQ square और PQ square को हम आसानी से काट सकते हैं, तो यहाँ बचा 2PQ equals to 49 minus ये 1 को उधर ले जाएंगे तो 1, ये बचा 48 इक्वल्स टू 2PQ, तो PQ की वैल्यू हमारी आ गई 48 डिवाइडेड बाय 2 इक्वल्स टू 24। PQ की वैल्यू आ गई हमारे पास क्या, PQ की वैल्यू आ गई हमारे पास 24। अच्छा, अब PQ की वैल्यू इसमें रख देंगे या इसमें, OQ equals to 1 plus PQ, तो भाई इक्वल्स टू 1 प्लस 24, तो ये आ गया हमारा 25, तो OQ आ गया हमारा 25, कोई दिक्कत? ठीक है, OQ आ गया हमारा 25, कोई दिक्कत है क्या? ठीक, आसानी से। अब सामने वाला मेरे से कुछ भी trigonometry में पूछ ले, मेरे को तो बस एक चीज आती है कि मेरे को क्या लिखना है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, क्या बोले, हर हर बोले, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। सामने वाले ने मेरे को साइन बोला है तो मैं लिखूंगा साइन ऑफ क्यू। क्या लिखेंगे हम, साइन ऑफ क्यू पूछा है उसने, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर आएंगे डायग्राम में, ये रहा हमारा क्यू, ये है हमारा क्यू, ठीक है। इसके लिए पर सामने वाली साइड जो होगी ये हो गया परपेंडिकुलर, और जो साइड वाली साइड होगी ये हो गया हमारा बेस, क्योंकि देखो क्यू कहाँ पर बैठा है, PQ पर बैठा है, तो PQ इसका क्या हो जाएगा, बेस, क्या हो जाएगा, बेस। तो सिंपल सी बात है, साइन क्यू होगा हमारा परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, और परपेंडिकुलर है हमारा 7 और हाइपोटेनियस है हमारी 25। सेम उसने एक और चीज पूछी है, cos of Q equals to हमारा होता है बेस, क्या होता है, बेस बाय हाइपोटेनियस। बेस को हम क्या लिख देंगे इस यहाँ पर देखकर 24, और हाइपोटेनियस हमारी हो जाएगी 25। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व। कोई दिक्कत है क्या, कोई परेशानी? पक्का? ठीक। तो बच्चों जो जो चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बताई है, जो क्वेश्चंस बताए हैं, इसकी मदद से आपको पूरी की पूरी एक्सरसाइज 8.1 सॉल्व हो जाएगी। ठीक, जो क्वेश्चन और यहाँ पर इंपॉर्टेंट बचे हुए हैं वो, और एक्सरसाइज 8.1 अगर आप सॉल्व कर रहे हैं और अगर आपसे सॉल्व नहीं हो पा रही है तो आपको डरना बिल्कुल नहीं है। आप मेरे से कभी भी कमेंट बॉक्स में डाउट पूछ सकते हैं। और दूसरा नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक नोट्स मिलेंगे जिसके अंदर आपको पूरी की पूरी एक्सरसाइज सॉल्व मिलेगी, आपको पूरे के पूरे नोट्स वहां पर अवेलेबल मिल जाएंगे। ठीक, और सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। क्या रहेगी? Free of cost. ठीक बच्चों, अगले लेक्चर में हम एंगल्स की बात करेंगे और एक ट्रिक सीखेंगे कि कैसे उन सारे के सारे एंगल्स को हम आसानी से याद कर सकते हैं।